माइनस पचास डिग्री सेल्सियस बर्फ बारी के बीच टटी सेना रेगेस्तान के पचास डिग्री सेल्सियस में रेद भरियांदी से चूचते जवान समंदर के रास्ते आने वाली हर मुसीबत के लिए तयार नौ सेना अप्रत्याशित मौसम से जूचते जवान एर्मेन की हिम्मत और लगप ताटों की रक्षा में तैनाद कोस्ट कार्ड हवा, समंदर और समीन हर तरफ तैनाद देश के बहादुर से पाही आजादी के 70 सालों में भारत की तरक्की में आने वाले हर काटे से लड़े हैं मुल्क की सेवा को अपना धर्म बनाया है आपने देश की सेवा के साथ अपने बच्चों के सुनेरे भविश्य के बारे में भी सोचा है आपने और इस देश के भाविश्चे के लिए वोट भी तो दिया है आपने कोशिश हमेशा रहती है कि हमेशा देने की और क्योंकि Navy service है और हमें C service करनी पड़ती है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हम वोट नहीं दे पाते हैं आएए देखे कि एक Service Voter के रूप में आप कैसे वोटते सकते हैं? या वात है जाद हो? उमने अपने आपको Service Voter के रूप में रेइश्टर किया कि नहीं? कि Service Voter क्या होता है? देखो, कोई भी व्यक्ति जो भारतिय सेना में है, वायू सेना में है या जल सेना में है कोई भी व्यक्ति जो आर्मी एक 1950 के दायत किसी केंद्रियबल में है जो भी व्यक्ति स्टेट आम पुलिस फोर्स का मेंबर है और अपने राज्य से बाहर पोस्टेड है या फिर कोई भारत सरकार की सेवा में विदेश में पोस्टेड है ये सब सर्विस वोटर की केटेगरी में आते हैं सर्विस वोटर अपनी पत्नी को भी सर्विस वोटर के तोर पे रेइस्टर कर सकते हैं लेकिन अगर पत्नी सर्विस वोटर के साथ उसके प्लेस वोग पोस्टिंग में रहती हो तो देखो ऑनलाइन जाना है www.servicevoter.nic.in पे उस पे जाके फॉर्म नंबर 2 डाउनलोड करके भरना है ये सब भरके रेकोड ऑफिसर या फिर अपने यूनिट ऑफिसर के पास सब्मिट करना है प्रॉक्सी वोटर के जरे भी आप अपना वोट डाल सकते हैं प्रॉक्सी वाटर मतलब तुम अपनी जगह किसी को नॉमिनेट कर सबते हो वोट देने के जिए और अगर तुम किसी पीस स्टेशन पे पोस्टेड हो गए तो तुम जनरल वोटर बन सथे हो उसी कॉंसिट्वेंसी से अच्छा ये रेजिस्टेशन तो हो गया लिकिन वोट कैसे देंगे देखो डिटेल में समझना है तो JCU साब के पास चलना पड़ेगा मैं वही जा रहा था चलोगे अहाँ चलेंगे चलेंगे इसमें क्या होता है सबसे पहले पोश्टर बैलेट पेपर होता है और यह फारम 13a यानि डिक्लिरेशन बाइद एलक्टर होता है और साथ मीं दो लिफापे होते हैं एक 13b यानि चोटा लिफापा और 13c यानि बढ़ा लिफापा होता है इस पर तुम जिस भी कंडिडेट को अपना वोट देना चाहते हो, तीक मार करो, इसे मोड कर यह छोटे लिफापे में डाल दर। फारम 13A यानि डिकलेरेशन बाइदा एलेक्टर इसको भर कर सायन कर दो और अपने कमांडिंग ओप्सर से इसको अटेस्ट कर वालो और छोटे लिफापे के साथ इस बड़े लिफापे में इसको डाल दर। अब एलेक्शन कमिशन एलक्टरोनिकली हमारे पास बैलेट को बेजने का प्रबंध कर रहा है यानि डाक से आने माला जो समय होता है वो बच जाएगा और हमारा ओट वक्त पे निर्वाचनायोग तक पहुच जाएगा इसे डाउनलोड करने के लिए रेकॉर्ड ओफिसर, यूनिट ओफिसर या हमसे जुड़े जो कमांडिंग ओफिसर होते हैं उनके पास से एक OTP यानि One Time Passable मिलता है जिसको डालकर यह फार्म प्रिंट हो जाता है और डिक्लिरेशन फार्म और बैलेट पेपर के साथ इसके साथ इसके साथ दो स्टीकर प्रिंट होता है एक स्टीकर फार्म 13B यानि छोटे लिफापे पर और दूसरा स्टीकर फार्म 13C यानि बड़े लिफापे पर चिपकाना होता है बाखी कीपर क्रिया बिल्कुल वैसे हैं जैसे नौर्मल पोस्टल बैलेट कीप की होती है इस मुख की तामीर में तेरा खून भी है तेरी कुरुबानिया भी याद रखना के मुख ये बहफूज है क्योंकि तू है इस मुख का जर्रा जर्रा तर्जदार है तेरा तरह कुन की हर इक बूद से तूने से सबारा तेरे मुख को हर दम तेरा साथ है जरूरी तेरी आवाज भी जरूरी तेरा वोट भी जरूरी तेरी आवाज भी जरूरी तेरा वोट भी जरूरी आजी खुद को as a service voter www.servicevoter.nic.in पर online register करे आप form डाउनलोड करके offline भी register कर सकते हैं